अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel Shayema's corner पर। जैसा कि आज आपको नज़र आ रहा है, ये स्पेस हमारी छत का है और हमने इसे रैंडमली ऐसे ही बनवाया था। इसमें हमें थोड़ा सा फ़िश पाउंड, नीचे का जो स्पेस है ना फ़िश पाउंड, इसमें हमने फ़िश रखने के लिए बनाया था और एक्वाटिक प्लांट्स के लिए बनवाया था। तो हमने सोचा कुछ अलग करते हैं। तो ये देखिए हमारे शेफुल इसमें मेहनत से लगे हुए हैं और ये पूरी फिटिंग शेफुल कर रहे हैं। सबसे पहले हमने इसको कलर किया है और ये देखिए, ये कूलर की जो पंप होती है ना, ये वो हमने लगाई है इसके अंदर। इसमें नीचे टैंक में पानी भरे होने के कारण इसका रंग ख़राब हो गया है, लेकिन वैसे हमने यूज़ किया था तो एपेक्स का वाटरप्रूफ कलर था, लेकिन फिर भी ये निकल गया। ये देखें फिटिंग, इस तरह से हमने इसको पाइप को सेट किया है। ये कुछ स्टोन से डेकोरेशन करते हुए ताकि पानी का फ्लो अच्छे से बने, पानी जो गिरेगा ना तो अच्छा लगे। ये और ये है हमारा वाटर लिली, वाटर कैबेज। शेफुल लगे हैं पूरी मेहनत से। ये अरेंज करते हैं और इसकी डेकोरेशन करते हुए। अभी मेरे हिसाब से इसमें बहुत कुछ करना है, लेकिन जो भी अभी हमारे पास सामान था हमने सारा यूज़ कर लिया। ये हमारा डक प्लांट था जो हम ताज महोत्सव से लेकर आए थे। और ये देखिए, ये आ गई मछली हमारे फाउंटेन में, एक चिड़िया भी है। और ये हमारा चैनल का नाम। कुछ अधूरा था प्लांटर, अब ये कंप्लीट हो चुका है और इसमें पानी भी चालू हो गया है और पानी गिरता हुआ। कुछ थोड़ी सी अभी बाहर डेकोरेशन बाकी है, कुछ प्लांट लगा के हम ये स्पेस भी कवर करेंगे। इसमें हमने कुछ फॉरेस्ट सीन क्रिएट करने की कोशिश की है और ये देखिए हम सेट कर रहे हैं अपने सारे प्लांट लगा के। काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। कभी कभी ऐसे ना छोटी छोटी चीज़ें करके ही हम कुछ डिफरेंट चीज़ कर सकते हैं। तो जैसे गार्डन का एक व्यूज़ मेरा जो ग्रीनरी वाला एक साइड हो गई और दूसरी साइड ये अपोजिट साइड उसके सेम, तो बहुत ही अच्छा और ख़ूबसूरत नज़ारा है जो बहुत अच्छा लग रहा है। ये जब हमने बनवाया था अपना ये फाउंटेन तो हमने सोचा कुछ ऐसे ही था, लेकिन हमने इसमें जो मछलियाँ रखी थी ना, मछलियों की वजह से हम इसमें कोई प्लांट नहीं रख पाए थे, सिर्फ हमने इसमें वाटर कैबेज पाला था अपना। ये देखिए हमारे चैनल का नाम, पानी गिरता हुआ बहुत खूबसूरत लग रहा है इसके अंदर और ये कमल के ऊपर पानी की बूंदें बहुत प्यारी लग रही हैं। ये पूरा हमारा लगा हुआ प्लांट है, बिल्कुल सेट है, सिर्फ हमने गमला अपना पॉट उठा के इस पॉन्ड के अंदर रख दिया है और पॉन्ड के अंदर भी पानी है। सोच रहे हैं थोड़ा सा, पहले हमारे इस पॉन्ड के अंदर फ़िश थी, काफ़ी फ़िश थी, लेकिन बारिश के टाइम में जब बारिश बहुत होती थी तो फ़िश उसमें से निकल निकल के छत फैल जाती थी और मर जाती थी, इसलिए मैंने उसको ख़त्म कर दी। अब हम देखिए कुछ तो करना ही पड़ेगा ताकि इसमें मच्छर वगैरह <laughs> ना हो और कुछ कीड़े वीड़े ना पड़े, इसलिए हमें कुछ तो इसका इलाज करना ही पड़ेगा। चलिए देखते हैं।
और ये देखिए, जैसे हमारे गार्डन में सब चीज़ छोटी छोटी ऐड हो गई हैं, लेकिन बहुत ही, बहुत प्यारा लग रहा है ये सामने से। मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन जो मैं फील कर रही हूँ। और ये देखिए, ये छोटे छोटे जितने प्लांट्स थे, मैंने सबसे इसको डेकोरेट किया है। और ये वाकई में बहुत मतलब जंगल जैसे एक सीन क्रिएट हुआ है। साउंड बहुत प्यारा लग रहा है पानी का। सुबह सुबह की चाय अगर आप इसके पास बैठकर पीते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए, ये मैंने कुछ प्लांट्स लगाए हैं अपने, एक ये इसमें है कुंदा और इसमें मोगरा। की भीनी भीनी खुशबू, पानी की गिरने की आवाज़ और ये ग्रीनरी के साथ। और यहाँ मैं बहुत सुकून भरे पल सुबह सुबह अपने पौधों के साथ गुजार सकती हूँ, जो बहुत ही मेरे लिए सुकून देने वाले होंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली किसी वीडियो में फिर नए किसी टॉपिक के साथ। अगर आपको मेरा ये स्पेस अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।